हलो एबरीवन वेलकम टू माई चैनल डीप स्टडी वीडियो स्टार्ट होने के पहले वीडियो को प्लीज लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिए साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दिजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकें जसा कि हम लोग पिछले वीडियो में गोलिये दर्पन यानि अस्फेरिकल मीरर के लिए कीरन अरेको की बनावट के बारे में जाना और आज के इस वीडियो में हम लोग आउतल दर्पन के सामने विभीन दूरी पर रखी गई वस्तू के दवारा बने परतिविम को जान है तो चलते हैं आज के पहले पॉइंट पर वस्तू अवतल दर्पन के फोकस तथा धुरूव के बीच रखने पर कैसा परतिविम बनेगा एक अवतल दर्पन जिसका धुरूव पी और फोकस एफ के बीच एक वस्तू एबी रखी हुई है जब एबी से एक किरन दर्पन से परावर्तन के बाद फोकस होके गुजरती है तब यह किरन दर्पन के पीछे से आती भी परतीत होती है ठीक इसी प्रकार जब एक किरन सेंटर अफ करवेचर यानि वकता केंदर से होकर गुजरती है और दर्पन से परावर्थन के बाद फिर उसी पात पे लोट जाती है तब यह भी पीछे से आती भी परतीत होती है जैसा कि हम लोग आती हुई जो परतीत हो रही है किरन उसको डॉटेड लाइन से दर्साया गया है जब यह दोनों किरने जिस बिंदू पर आगे चल करके आपकर एक दूसरे को काटेगी वहाँ पर इस वस्तू का परत्विम बनेगा देखते हैं कि यह दर्पन के पीछे परत्विम बन रहा है दूसरी बात यह एक अभासी परत्विम बनेगा और दर्पन के पीछे जब बन रहा है और वस्तू के ठीक सीधा परत्विम बन रहा है और वस्तु से ये इसका परतिविम बड़ा बनेगा जिसे वस्तु का size ये है और परतिविम का size बड़ा बन रहा है ठीक है, दूसरे point पर चलते हैं जब वस्तु और दरपन के focus पे हो तब एक और दरपन के focus पे एक वस्तु AB रखा गिया है जब AB से एक किरन दरपन से परावरतन के बाद फोकस से होके गुजरती है और एक किरन सेंटर अफ करवेचर यानि वकरता केंद से होके गुजर रही है और दरपन से परावरतन के बाद फिर उसी पात पे लोट जा रही है तब इन दोनों किर्णों का मिलना अनंत पर जाएगा ये दोनों किर्ण आपस में अनंत पर जाके मिलेंगे जिससे इसका परतिविम बहुत बड़ा बनेगा दूसरी बात यह वास्तविक परतिविम बनाएगा और वस्तु के उल्टा बनेगा परती भी नीचे साइड भी बनेगा इधर साइड में ठीक है अब आते हैं हम लोग तीसरे पॉइंट पर जब वस्तु आतल दर्पन के वकरता केंदर यानि सी और फोकस एफ के बीच हो तब एक अउतल दर्पन है इस अउतल दर्पन के फोकस और सेंटर अफ करवेचर मतलब वकरता केंदर के बीच एक वस्तु एवी इस्तित हैं जब एवी से एक किरन दर्पन से परावरतन के बाद फोकस से होके गुजरती है और एक किरन सेंटर अफ करवेचर यानि वकरता केंदर से होके गुजरती है और फिर परावरतन के बाद फिर उसी पात पे लोट आती है तो ये दोनों की रन जब जिस बिंदू पर आ करके एक दूसरे परावर्तन के बाद जिस बिंदू पर आ करके एक दूसरे को काटेगी वहाँ पर इस वस्तू का परतिवीम बनेगा यह पर्तिवीम वस्तू से बरा बन रहा है वस्तू का साइच और पर्तिवीम का साइच बरा होगा दूसरी बात यह वक्रता केंद्र और अनंत के बीच का पर्तिवीम होगा अगर पूछा जाए कि वक्रता केंद्र और फोकस के बीच रखे वस्तू का पर्तिवीम का पोजीशन क्या होगा तो बताएंगे हम कि वक्रता केंद्र और अनंद के बीच बनेगा वस्तू से बरा बनेगा वस्तू से बरा हो गया और वस्तू का उल्टा बनेगा और वास्तिविक परतिवीम होगा ठीक है चलते हम अपने चोथे पॉइंट पर जब वस्तु आउतल दर्पन के वक्रता केंदर पर हो तब क्या हाँ बनेगा परतिवीम एक आउतल दर्पन है जिसके वक्रता केंदर यानि सेंटर अफ करवेचर पे एक वस्तु एबी रखी गई है जब यहां से एबी से एक किरन दर्पन से परावरतन के बाद फोकस से होके गुजर रही है और सेंटर अफ करवेचर से ही एक किरन फोकस की दिशा में आके आती है और दर्पन से परावरतन के बाद मुख अच के समनांतर निकल जा रही है जब मुख मुख अच के समनांतर निकलती है तब यह कीरण और जब ए बी से जो center of curvature से गुजरती वी कीरण परावरतन के बाद दूसरी यह कीरण दोनों जब आपस में जिस बिंदू पे काटेगी वो इसका परतिवीम बनेगा ठीक यहां पर हम देख रहे हैं कि center of curvature यानि वक्रता के अंदर पे AB वस्तू को रखा गिया है तो इसका परतिवीम भी center of curvature पे ही बन रहा है ठीक है अब यहां पर हम देखते हैं कि परतिवीम वक्रता के अंदर पे ही बन रहा है दूसरी बात और परतिवीम का साइज बड़ावर होगा वस्तू से परतिवीम उल्टा बनेगा और वास्तविक बनेगा ठेक आते हैं अब अपने अगले पॉइंट पर जब वस्तू अनन्थ और वक्रता केंदर के बीच हो यहां वक्रता केंदर है और इधर अनन्थ है इन दोनों के बीच एक वस्तू को रखा गया है एबी इससे एक किरन दरपन से परावरतन के बाद फोकस से होके गुजर रही है और यहां से एक किरन सेंटर अफ करवेचर यानि वक्रता केंदर से होकर आ रही है और दरपन से परावरतन के बाद ठिक उसी पाथ फिर लोट जा रही है इस करम में यह दोनों रेखा हैं जिस बिंदू पर एक दूसरे को काटेगी वहां पर उसका परतिविम बनेगा तो य वस्तू से छोटा बन रहा है मनें परतिविम यहां छोटा बन रहा है वस्तू का से उल्टा बन रहा है परतिविम और परतिविम हमारा वक्रता केंदर और फोकस के बीच बनेगा साथ में उल्टा बन रहा है ठीक है अगले पॉइंट पे चलते हैं जब अस्तु अनन्द पर हो तब परतवीम कहां बनेगा एक अउतल दर्पन पे अनन्द से दो किरने आ रही है एक किरन इसके ध्रूब यानि पी पर आ करके परावर्तित हो रही है दूसरी किरन इसके समनांतर आ रही है और प्रावर्तित हो रही है जब ये किरन प्रावर्तित होने के बाद दोनों किरने जिस बिंदू पर एक दूसरे को काटेगी वहाँ उसका परतवीम बनेगा और अनन्द से जब आती है तो ये फोकस पर एक दूसरे को कट करती है ठीक है परतिवीम कहां पर बनेगा फोकस पर यह वास्तिविक परतिवीम होगा दूसरा उल्टा होगा और अनंत से आ रही है तो इसका परतिवीम बहुत छोटा बनेगा ठीक है अब हम यहां पर इस टोटल सिक्स जो फीगर बना इसका एक ट्रिक जानेंगे जैसा कि हम लोग जानते हैं एफ सी आई एफ सी आई इसके बारे में सब लोग सुने हैं एफ सी आई अब इसी वर्ट को ठीक उल्टा करके लिखेंगे हम आई सी एफ बस आई का पोजिशन यहां कर देना है और एफ का पोजिशन यहां कर देना है अब आप यहां पर देखिएगा एफ मतलब फोकस सी मतलब सेंटर अफ करवेचर आई मतलब इंफिनिटी जब फोकस पे वस्तू को रखेंगे जब focus पे रहेंगे वस्तु को focus पे तो इसका परतिविम कहां बनेगा i पर ठीक focus पे रहेंगे तो i पर मतलब infinity में यहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ देखिए जब infinity पे कोई वस्तु रहेगा तो उसका परतिविम कहां बनेगा फोकस पे जैसे यहां देखिए जब अस तु अनन्द पर हो मतलब आई, infinity पर हो तो परतिवीम कहां बन रहा है फोकस पे अनन्द पर है आई, तो परतिवीम कहां बनेगा फोकस पे ठीक, जब center of curvature पर हो, c पर हो तो उसका परतिवीम c पर ही बनेगा यह चीज, ठीक, अगर f, c, i i, c, f ठीक, अगर f और c के बीच बन रहा बस्तू को रखा गया है तो परतिवीम भी i और c के बीच बनेगा मतलब इसके बीच कोई बस्तू रखेंगे तो यहां इसके बीच बस्तू बनेगा अगर इसके c और i के बीच किसी बस्तू को रखते हैं तो c और f के बीच में परतिवीम बनेगा यह एक छोटी सी ट्रिक है f, c, i अपस i को इधर कर दिजिए f को इधर कर दिजिए इसको याद कर लिजिए आपको यह जो 6 figure है इस सारा चीज आपको इसी से याद हो जाएगा तो चलिए आज के लिए धन्यवाद कि अगले वीडियो में मिलते हैं वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दिजिए साथ में चैनल को धन्यवाद